Hi, welcome to my channel. इस video में सॉल्व करेंगे question number 1। यहाँ करना क्या है हमें, construct a quadrilateral ABCD in which AB is equal to 4.4 centimetre, BC is equal to 4 centimetre, CD is equal to 6.4 centimetre, DA is equal to 3.8 centimetre and BD is equal to 6.6 centimetre. तो यहाँ पर जो वैल्यूज़ दिए हुए हैं, सबसे पहले पहले आपको करना क्या होता है कि एक रफ डायग्राम ड्रा करिए और रफ डायग्राम ड्रा करने के बाद उसको लेवल कर दीजिए जो भी यहाँ पर वैल्यूज़ दिया हुआ है उससे, ठीक है, ताकि आपको साफ-साफ दिखता रहे कि क्या दिया है और क्या बनाना है आपको, ठीक है। सबसे पहले हम यहाँ पे एक रफ डायग्राम बना लेंगे, तो उसके लिए आपको स्केल की जरूरत नहीं पड़ेगी, आप रफली कैसे भी खींच सकते हैं, ठीक है। तो हमने यहाँ पे quadrilateral बना लिया रफली। देखिए अब यहाँ से बिल्कुल हमें दिख रहा है कि एक्चुअली क्या क्या दिया हुआ है और क्या करेंगे तो हम ड्रा कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे फोर sides दिया हुआ है और एक diagonal दिया हुआ है। सबसे पहले क्या करते हैं, इसमें बहुत आप फ्लेक्सिबिलिटी है, मतलब इस क्वेश्चन में तो आप कैसे भी कहीं से भी स्टार्ट कर सकते हैं। मतलब आप ए बी से स्टार्ट करेंगे तभी बना लेंगे, या फिर आप एक diagonal को ड्रा करेंगे तभी बना सकते हैं। मतलब किसी भी एक साइड को खींच करके आप पूरा ये quadrilateral construct कर सकते हैं। लेकिन मैं स्टार्ट करूँगा diagonal से, तो diagonal पहले मैं ड्रा करूँगा, उसके बाद सी और ए पॉइंट फाइंड करेंगे। चलिए हम पहले स्टार्ट करते हैं फर्स्ट स्टेप। तो यहाँ पर सारे स्टेप्स ऑफ construction आपको दिखेंगे, ठीक है, और यहाँ पे construction होगा, तो ध्यान दीजिएगा। सबसे पहले आपको करना क्या है, 6.6 सेंटीमीटर का बी डी लेंथ खींचना है, ठीक है, मतलब डी बी। ओके, हमने खींच लिया यहाँ पर 6.6 सेंटीमीटर का, ठीक है। तो यहाँ पर हम इसको लेबल कर देंगे, तो लेबल करेंगे यहाँ पर, तो लिखेंगे आप डी बी, यहाँ लिख देंगे डी और यहाँ लिख देंगे बी, और इसका जो लेंथ है वो है आपका 6.6 सेंटीमीटर। तो यहाँ पर आप ड्रा कर लिख सकते हैं 6.6 सेंटीमीटर, 6.6 सेंटीमीटर। अब करना क्या है, देखिए आपको बी डी यदि मिल गया तो ये सी पॉइंट मिल सकता है। कैसे, यदि हम डी से डी को सेंटर मान करके और डी सी लेंथ का आर्क खींचेंगे और यहाँ से बी को सेंटर मान करके बी सी लेंथ का आर्क खींचेंगे यहाँ पर, जो कि दोनों वैल्यूज दिया हुआ है, तो आसानी से हम ये सी पॉइंट फाइंड कर सकते हैं, ठीक है। तो taking D as centre, taking D as centre, draw an arc, we draw an arc 6.4 centimetre of, of length 6.4 centimetre. Okay, 6.4 centimetre आप देख सकते हैं यहाँ पर लिखा हुआ है। ओके, तो 6.4 सेंटीमीटर का हमने एक आर्क खींच लिया यहाँ पर। उसके बाद अब बी को सेंटर मान करके तो 4 सेंटीमीटर यहाँ पर करना पड़ेगा, तो ये हो जाएगा आपका 4 सेंटीमीटर, 4। तो यहाँ से लेकर के हम यहाँ पर कट कर लेते हैं, ठीक है। तो हमने यहाँ पर दोनों से, अब हमने क्या किया यहाँ पर कि डी को सेंटर मान करके यहाँ पे ये आर्क खींचा और बी से बी को सेंटर मान करके 4 सेंटीमीटर का लेंथ लेकर के यहाँ पर आर्क खींचा। दोनों जो है कट कर रहे हैं इस पॉइंट पर, और ये जो पॉइंट है एक्चुअली कौन सा है, सी है। तो हम यहाँ पर डिनोट कर देंगे इसको सी, और डी सी और बी डी बी सी को ज्वाइन कर देंगे। नाउ सी पॉइंट मिल चुका है। अब हमें चाहिए कौन सा पॉइंट, ए पॉइंट। तो अब डी को सेंटर मान कर फिर से आप 3.8 सेंटीमीटर का लेंथ लेकर के फिर यहाँ पे आर खींचेंगे, और बी को सेंटर मान करके हम 4.4 सेंटीमीटर का लेंथ लेकर के फिर से आर खींचेंगे, तो यहाँ पे पॉइंट ए मिल जाएगा। तो लेट अस ड्रा। तो अब क्या करेंगे, यहाँ पर जो पॉइंट मिला, जो दोनों आर्क यहाँ पे कट किए हैं, ये जो पॉइंट मिला है ये एक्चुअली पॉइंट ए है, ठीक है। तो आप यहाँ पर डिनोट कर देंगे ए पॉइंट। अब ये बी ए और ये sorry D A and B A को ज्वाइन कर देंगे, तो हमारा ये ABCD जो quadrilateral है वो कंस्ट्रक्ट हो चुका है। सो हम इसको लेबल कर देंगे। तो जो ए बी का लेंथ है वो हमारा 4.4 सेंटीमीटर है, ठीक है। तो हमने ये अब कंस्ट्रक्ट कर लिया है and this is your answer. Thank you so much for watching, bye.